हाय एवरीवन, सो मैं हूँ Bhavna Batla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की Tarot card रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि आपके पर्सन, ठीक है, अभी इसी वक्त क्या सोच रहे हैं आपको और आपके कनेक्शन को लेकर, ठीक है। ये एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है गाइस, ठीक है। जितना पार्ट आपके साथ रेजोनेट करे आप रख सकते हैं, बाकी चीज़ों को आप इग्नोर कर सकते हैं। बेसिकली ये नॉन कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए है और साथ ही साथ, अ, ये जो अगर आप मेल हो फीमेल हो कोई भी इस रीडिंग को चेकआउट कर सकता है, ठीक है। और आजकल आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं तो कमेंट में ग्रैटिट्यूड यूनिवर्स, ग्रैटिट्यूड डिवाइन ज़रूर लिखना है गाइस, ठीक है। और, अ, क्योंकि कहीं ना कहीं इस रीडिंग के अंदर आए हो तो ये यूनिवर्स की ही मर्जी है, isn't it? Angel, spirit guides, universe, इन्हीं की मंज-, मर्जी है कि आप आज की इस गाइडेंस को ले पा रहे हो, इस गाइडेंस को सुन पा रहे हो, ठीक है, इस गाइडेंस तक पहुंचे हो, विच इज मोर इम्पॉर्टेंट, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करना है। साथ ही साथ, आ, आप चाहते हो मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस लेकर आऊँ तो लाइक भी करना है, ठीक है। जब मैं कार्ड्स को शफल करूं तो अपने पर्सन के बारे में सोचते रहें, आप अपने पर्सन का नाम बार बार रिपीट भी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं तो आपके पर्सन अभी राइट now क्या सोच रहे हैं आपको लेकर। Please spirit guides, angels, viewers को हेल्प करें जानने में उनके पर्सन अभी इसी वक्त क्या सोच रहे हैं। पहला ही कार्ड बर्डन की energy, letting go, okay, oh suppression, miser, okay, adventure, dream, can you see the card of dream is also here, ठीक है गाइस। सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर ये चीज दिख रही है, देखिए सबसे पहले यहाँ पे ज़ोडिएक साइंस मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर है जेमिनी, लिब्रा एंड एक्वेरियस, ठीक है, कैंसर, स्कॉर्पियन एंड पाइसेस, और एरीज, लियो एंड सजिटेरियस आज काफी स्ट्रांग है, ठीक है। और Taurus, Virgo and Capricorn, all zodiac signs आज यहाँ पर मौजूद हैं। सारे ही ज़ोडिएक साइंस के लिए ये रीडिंग बहुत एक्यूरेट रहने वाली है, रेजोनेट करने वाली है, ठीक है। जितना पार्ट देखिए, अ, जब मैं जितना कुछ रीडिंग के अंदर बताती हूँ ना, ज़रूरी नहीं है कि आपको हर चीज़ अपने साथ रेजोनेट करनी है, ठीक है। जो चीज़ आपके साथ रेजोनेट कर रही है उसे आप रखो, जो नहीं कर रही है उसे ज़बरदस्ती अपने साथ रेजोनेट करवाने की कोशिश नहीं करनी है, ठीक है। तो जितना पार्ट रेजोनेट कर रहा है उतना पार्ट आप रखिए, बाकी चीज़ों को आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है।
आगे चलते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ही मुझे यहाँ पर एनर्जी दिख रही है बर्डन की और ड्रीम की, यानी कहीं ना कहीं जो अभी आपके पर्सन है, ठीक है, मुझे यहाँ पर ना ये चीज़ दिख रही है वो आपको देख देख कर ना बहुत ज़्यादा सप्रेस और बर्डन की फीलिंग के अंदर जैसे आ रहे हैं। एक टाइम पहले उन्होंने इस रिलेशनशिप को बहुत प्रैक्टिकली हैंडल करा था, दिमाग से चले थे वो इस रिलेशनशिप में, ठीक है। आपके जो पर्सन हैं उन्होंने इस रिलेशनशिप को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होकर हैंडल करने की कोशिश करी थी और उसमें अपने इमोशंस बिल्कुल भी नहीं डाले थे, और वो चीज़ आज वो आप में देख रहे हैं, ठीक है। आपकी एनर्जी ना आज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग दिख रही है मुझे, ठीक है। ऐसा दिख रहा है मुझे जैसे आ, आप चीज़ों को लेटिंग गो करके, ठीक है, अब आप इस रिलेशनशिप को प्रैक्टिकल लेकर चलने लग गए हो। आप अब इस रिलेशनशिप को माइंड से चल रहे हो, दिमाग से चल रहे हो अब इस रिलेशनशिप में, दिल के बजाय, ठीक है। कहीं ना कहीं शुरू में आपके रिलेशनशिप में आप बहुत ज़्यादा वो आपके लिए एक इमोशनल अपना आ, उन्हें भी शायद ये चीज़ मालूम थी कि आप उनके लिए कितने इमोशनल हो, ठीक है। आप इस रिलेशनशिप को उस टाइम पर दिल से लेकर चल रहे थे, ठीक है, इसीलिए शायद आपका दिल बार बार दुखता था, इसीलिए आपका दिल बार बार टूटता भी था, ठीक है। जब आपको इस चीज़ का रियलाइज़ होता था कि वो सब नहीं हो रहा है जो आप चाह रहे हो, ठीक है, क्योंकि आप जो उनमें फीलिंग्स देखना चाहते थे वो आपको तब नहीं दिख रही थी, क्योंकि तब वो माइंड गेम्स खेल रहे थे, तब वो प्रैक्टिकल होके इस रिलेशनशिप में चल रहे थे, ठीक है। लेकिन अब क्या सिचुएशन हो चुकी है, एकदम अपोजिट, ठीक है, अब अपोजिट हो चुकी है। अब वो देख रहे हैं आपको कि आप कैसे प्रैक्टिकल होकर चल रहे हो, आप कैसे दिमाग से इस रिलेशनशिप को आगे लेकर चल रहे हो, और ये चीज़ देखकर उन्हें खुद बहुत सप्रेशन, देखो सप्रेशन की एनर्जी यहाँ पर उठ कर आई है, वो खुद बहुत सप्रेस्ड फील कर रहे हैं, बहुत सैड फील कर रहे हैं, ठीक है। उन्हें ऐसे लग रहा है एक आ, कि उन्होंने कि ऐसा पर्सन अपनी रिलेशनशिप में खोया जो कहीं ना कहीं यूनिवर्स ने उन्हें दिया था, ठीक है। <coughs> I am so sorry guys, my throat is actually not well, ठीक है। अच्छा, तो दिस इज द सपरेशन की एनर्जी यहाँ पर मुझे ऑलमोस्ट दिख रही है। और यहाँ पर ये चीज़ भी दिख रही है कि जैसे अब जो है आपकी तरफ से माइजर की एनर्जी भी आ चुकी है, यानी अब आपने अपने इमोशंस दिखाने बंद कर दिए हैं। दिल कहीं ना कहीं आपका अभी भी दुखता है, कहीं ना कहीं आप अभी भी उन्हें मिस करते हो, ठीक है, लेकिन अब ये चीज़ें आपने दिखाने बंद कर दी हैं, क्योंकि आपको पता है ये चीज़ें अपने इमोशंस दिखाकर अब इस पर्सन को कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। आप अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं मूव ऑन करने की भी कोशिश कर रहे हो, लेकिन जो आपका पर्सन है कहीं ना कहीं वो अभी भी आपको बहुत मिस कर रहा है, ठीक है, और अभी भी आपको देखता रहता है, मे बी शायद सोशल साइट्स पर आ, या अगर आप उनके घर के आसपास रहते हैं तो चोरी छुपे आपको देखना, ठीक है, आप जानकारी लेना इस चीज़ की कि आप कब क्या कर रहे हो, आप कहाँ जा रहे हो, ठीक है। तो वो चीज़ कहीं ना कहीं आपका पर्सन करता रहता है। कहीं ना कहीं देखिए ड्रीम्स की एनर्जी भी यहाँ पर हमें दिखी है। मे बी शायद वो इस चीज़ को एक्सपेक्ट करते हैं, बार बार दिन रात सोते जागते सपनों में कहीं ना कहीं वो खोए रहते हैं, आपके, आपके ख्यालातों में खोए रहना, आप ही के सपने देखना, तो वो एनर्जी भी हमें यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। बर्डन की एनर्जी तो है, मे बी अगर आपके पर्सन की लाइफ में कोई थर्ड पार्टी है, ठीक है, third party as a romantic party होती है, तो अगर वो आपकी लाइफ में है आपके पर्सन की, ठीक है, तो वो एज अ बर्डन बनी पड़ी है उनकी लाइफ में, ठीक है। अब ये थर्ड पार्टी ज़रूरी नहीं है कि रोमांटिक पार्टी ही हो उनकी ज़िंदगी की, थर्ड पार्टी जो है उनके फैमिली मेम्बर भी हो सकता है, ठीक है। और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज तो निभा रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि मैंने अ, अपनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभा रहा हूँ, अपनी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभा रहा हूँ, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद वो कहीं ना कहीं अपने आप को अकेला खड़ा हुआ पा रहे हैं, ठीक है। उन्हें ऐसा लग रहा है इतना कुछ करने के बाद भी मैं आज अकेला ही हूँ, मेरे पास कोई नहीं है जिसके साथ मैं अपना दुख दर्द बांट सकूँ, जिसके साथ मैं बात कर कर अपना दिल हल्का कर सकूँ, या जिस पर्सन से मैं सही गाइडेंस ले सकूँ, ठीक है, कि आगे मुझे क्या करना चाहिए, मैं क्या करूँ आगे, ठीक है, जिससे मैं आपके बारे में, आपके बारे में किसी से बात कर सकूँ। तो उनकी ज़िंदगी में शायद ऐसा कोई नहीं है, क्योंकि सबने कहीं ना कहीं उनको अकेला छोड़ दिया है। आगे देखते हैं और आपके पर्सन की अभी इसी वक्त की क्या एनर्जीज दिख रही हैं। तो प्लीज़ डिवाइन बताएं मेरे व्यूअर्स को। देखिए फैमिली कार्ड अगेन यहाँ पर उठ कर आया है। हर में देखिए गाइडेंस, सेवन ऑफ पेंटिकल्स भी है यहाँ पर, five of swords and king of wands. Middle card four of cups, देखिए फोर ऑफ कप्स मिडल में उठ कर आया है, ठीक है। आई होप सो आप लोगों को cards properly you can see. Guys कहीं ना कहीं जब हम कार्ड्स देखते हैं ना तो उससे इट रियली हेल्प्स, ठीक है, इससे बहुत ज़्यादा आप रेजोनेट कर पाते हो एनर्जीज से, ठीक है, क्योंकि ये कार्ड सिर्फ कार्ड नहीं है, ये आपको आपकी एनर्जी बताती है कि आप कौन सी स्टेट पर हो, आप कौन सी स्टेज ऑफ लाइफ में हो, ठीक है। और यहाँ पर भी जहाँ तक कि मुझे दिख रहा है तो आपके पर्सन की एनर्जी अभी कहीं ना कहीं मे बी उनकी फैमिली में ही है वो, लेकिन इतने सारे लोगों के आसपास होते हुए भी कहीं ना कहीं वो अकेला महसूस कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर भी अगर मैं देखूँ तो इस वक्त वो आप ही को मिस करते हुए दिख रहे हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आपके साथ गलत करा है, ठीक है। इस रिलेशनशिप में किसी भी तरीके का कोई एफर्ट उन्होंने अपने तरीके से नहीं डाला है। उनको इस चीज़ का बहुत अच्छे से रियलाइज़ है कि इस रिलेशनशिप जो अभी तक चल रहा था शायद उसका कारण सिर्फ आप ही थे, ठीक है। आप ही क्योंकि चाह रहे थे ये रिलेशनशिप चले इसलिए वो चल रहा था, ठीक है, क्योंकि आप उनके साथ इमोशनली कहीं ना कहीं बंधे हुए थे, लेकिन जब अब आप ही प्रैक्टिकल हो गए, आप ही उन्हें छोड़कर चले गए, ठीक है, तो अब वो अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हैं। अब उन्हें महसूस हो रहा है कि वो कितने अकेले हो चुके हैं और उनके पास कोई नहीं है अपना दुख दर्द बांटने के लिए जिसके साथ वो अपनी फीलिंग्स को शेयर कर सकें। किंग ऑफ वैंड की एनर्जी और फोर ऑफ कप्स, यहाँ पर अगेन हमें एनर्जी दिख रही है कि जैसे उनके पास सब कुछ है, ठीक है, शायद मटेरियलिस्टिक सारी चीज़ें हैं, अच्छी जॉब, फाइनेंसेस सब कुछ है, लेकिन फिर भी वो बेचैन हैं और उन चीज़ों का मज़ा ही नहीं ले पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि फिर भी उनकी लाइफ में वो सुकून नहीं है, क्योंकि जब ये सब कुछ नहीं था ना, उन्हें इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि जब ये सब कुछ नहीं था तो भी आपके साथ उनके पास सुकून था, शांति थी, ठीक है। और अब क्या चीज़ उनके साथ हो रही है, अब सब कुछ उनके पास है, आप नहीं हो तो उनके पास ना सुकून है और वो बेचैन, अंदर दिल कहीं ना कहीं उनका भारी है, किसी चीज़ में कहीं पर भी उनका दिल नहीं लग रहा है, फोकस नहीं हो पा रहा है। कितना ही बिजी पर्सन क्यों ना हो आपके पर्सन, ठीक है, कितने ही बिजी क्यों ना हो, लेकिन फिर भी आपको मिस करते हुए ही दिख रहे हैं, आप ही के सपने देखते हुए दिख रहे हैं, खुद ही अकेलेपन का एहसास, खुद ही रिग्रेट का एहसास, खुद ही ऐसा महसूस कर रहे हैं जैसे एक बंद कमरे में वो बंद हों, ठीक है, और निकलने के लिए कोई उनके पास रास्ता नहीं है, परेशान फील कर रहे हैं, ठीक है। वो सब कुछ बदलना चाहते हैं, लेटिंग गो, वापस से रीयूनियन करना चाहते हैं, रिकंसिलेशन करना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे मिलकर हर चीज़ की माफ़ी आपसे मांगना चाहते हैं, आपको क्लियर करना चाहते हैं सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी वो नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं मे बी थर्ड पार्टी का इफेक्ट भी है, उनकी फैमिली की वजह से भी ये चीज़ हो सकती है। मे बी हो सकता है कि आप लोगों के ट्रेडिशन, कास्ट, ये सारी चीज़ें बिल्कुल डिफरेंट हैं, ठीक है, और ये सब चीज़ें डिफरेंट होने की वजह से आप दोनों का रिलेशनशिप आगे नहीं बढ़ पा रहा है, ना ही सोसाइटी इस रिलेशनशिप को एक्सेप्ट करेगी। तो वो वाली सिचुएशन कहीं ना कहीं मुझे आज इस रीडिंग के दौरान दिख रही है। और यही कहीं ना कहीं आज की उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी दिख रही है, जैसे बहुत मिस कर रहे हैं आपको, ठीक है, लेकिन आपकी एनर्जी बहुत स्ट्रांग दिख रही है, जैसे काफ़ी फाइटनिंग की एनर्जी, प्रैक्टिकल हो चुके हो अब आप, ठीक है, अब आप मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हो। अब कहीं ना कहीं आपने अपने इमोशंस दिखाने और इमोशंस को लेकर रोना आपने कहीं ना कहीं बंद कर दिया है, जो कि एक बहुत ही अच्छा स्टेप आपने लिया है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं मुझे आज आपकी एनर्जी दिखी है। चलिए देखते हैं अगर वो आपको आज अभी कुछ कह सकते तो वो आपको क्या कहते, ठीक है, क्या मैसेज आता है उनकी तरफ से। यू अंडरस्टैंड मी, आप मुझे समझते हो, वो इस चीज़ को बहुत अच्छे से रियलाइज़ कर रहे हैं कि आप उन्हें समझते हैं। दूसरा कार्ड उठकर आया, the sparkle in your eyes make my day. जब वो आपकी आंख में चमक देखते हैं, खुशी देखते हैं ना, तो शायद उसी से उनका दिन बन जाता है, इजंट इट? तो ये आज के कहीं ना कहीं उनके मैसेज हैं आपको लेकर, ठीक है। एंड, uh, अगर ये आपके साथ रेजोनेट करती है आज की रीडिंग तो डेफिनेटली लाइक करना है, शेयर करना है इसे अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। एंड कमेंट में ग्रैटिट्यूड यूनिवर्स, ग्रैटिट्यूड डिवाइन ज़रूर लिखिए। Thank you guys.